न्यूजीलैंड को आखिरी ओवर में 19 रनों की जरूरत होती है, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, जब तक इनिंग की आखिरी गेंद नहीं फेंकी जाती, जब तक किसी को नहीं पता चल रहा होता कि कौन सी टीम जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी। आपको बता दूं कि न्यूजीलैंड की तरफ से जिमी नीशम शानदार बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे थे। ओवर की पहली गेंद पर ट्रेंट बोल्ट शॉट खेलते हैं, डायरेक्ट हिट लगता है और वहां से एक रन भागने में कामयाब रहते हैं। ओवर की दूसरी गेंद पर गेंद हो जाती है वाइड, लेकिन वो चौका भी चला जाता है, यानी पांच रन इस रन पर, गेंद पर आ जाते हैं और अगली दो गेंद पर दो रन लेने में कामयाब रहते हैं, यानी दो दो डबल एक तरीके से भागने में कामयाब रहते हैं। और तीन गेंदों पर अब नौ रनों की जरूरत होती है, लेकिन अगली गेंद पर जिमी नीशम फिर से दो रन भाग लेते हैं और अब दो गेंदों पर सात रन। लेकिन यही आता है कहानी में ट्विस्ट, क्योंकि ओवर की पांचवी गेंद पर हो जाते हैं जिमी नीशम रन आउट और आखिरी गेंद पर मुकाबला पहुंच जाता है, जहां पे जिस तरीके की जरूरत थी ऑस्ट्रेलियन टीम को एक विकेट की वो मिल चुकी थी, लेकिन मिचेल स्टार्क गेंदबाजी कराते हैं लॉकी फर्गूसन को आखिरी ओवर में आखिरी गेंद पर, और वहां पे केवल एक भी रन नहीं आ पाता है और ऑस्ट्रेलिया पांच रन से यह मुकाबला जीत जाता है। आखिरी गेंद पर छह रनों की जरूरत होती है, लेकिन एक भी रन न आने के कारण पांच रन से मुकाबला ऑस्ट्रेलियन टीम जीतने में कामयाब रहती है।